का हाल बात तो आप सभी लोगों का डिमांड था कि मैं मॉलिस को फिर से पालूँ और उनको दोबारा से ब्रीड करूँ। तो इस बार मैं थोड़ा डिफरेंट वैरायटी का मॉली लाया हूँ। साथ ही मैं इनके लिए इस वीडियो के अंदर एक प्यारा सा एक सूटेबल ब्रीडिंग सेटअप बनाने वाला हूँ, जहाँ पे मॉलिस काफ़ी आसानी से और बहुत जल्दी ब्रीड करेंगे। हफ्ते दस दिन में आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे लोग मॉली के एक वैरायटी के बारे में बोल रहे थे कि आप इसे लाकर ब्रीड करें, वो है बलून मॉली। तो आप सभी लोगों के लिए मैं लेके आ गया हूँ बलून मॉली और इन्हीं को मैं ब्रीड करने वाला हूँ। तो इस बात पे इस वीडियो को कीजिए एक लाइक। इस वीडियो पर मैं 500 लाइक्स का टारगेट रख रहा हूँ, तो प्लीज़ इस टारगेट को जरूर पूरा करवाइएगा। बलून मॉलीज के अलावा मैंने कुछ और मछलियों को खरीदा है, मैं उनके बारे में थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। उससे पहले बलून मॉलीज के बारे में बातें कर लेते हैं। नॉर्मल मॉलीज काफ़ी लंबी होती है, लेकिन बलून मॉलीज का साइज छोटा होता है। साथ ही इनका पेट नीचे से पूरा फूला हुआ रहता है, लगता है कि इनके पेट में गैस भरा हुआ है, लेकिन इनका यही शेप है, ये इसी तरह बनी ही है। और ये कोई ओरिजिनल ब्रीड नहीं है जो कि जंगलों में मिलता है, इसको आर्टिफिशियली साइंटिस्ट और ब्रीडर्स द्वारा ब्रीड किया गया है, इसको तैयार किया गया है नॉर्मल मॉलिस से ही। लेकिन ये दिखती बहुत प्यारी है। जब मैंने इनको पहली बार देखा तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो इनको भी मैं यहीं पे ब्रीड करने वाला हूँ और इसी जगह पे रखने वाला हूँ। आपको याद होगा कुछ दिनों से मैं अपने सभी पॉन्ड्स को यहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ क्योंकि गर्मियों का मौसम शुरू हो रहा है और इसी टब के अंदर मैं इन मॉलिस को रखने वाला हूँ। आपको याद होगा इस टब के अंदर मैं मॉलिस को पहले ब्रीड करता था। मेरे पास मॉलिज दो ढाई साल से थी और पता नहीं क्या हुआ उन्हें, क्या अचानक से कौन सा बीमारी हुआ, एक एक करके सभी मॉलिज चली गई। फिर मैंने मॉलिज रखना छोड़ दिया था, लेकिन आप सभी लोगों का काफ़ी डिमांड था कि मैं फिर से मॉलिज को लाऊं, फिर से उन्हें पालूं और उनको ब्रीड करूं और आपको भी दिखाऊं। तो इसी टब के अंदर मैं उन्हें दोबारा ब्रीड करने वाला हूँ। और अगर आपको भी अपने घर पर मॉलिज को ब्रीड करना है, बच्चे उनसे लेने हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। इस टब को मैंने बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया है, धूप में भी इसको रखा था ताकि इसके अंदर जो भी बैक्टीरियाज वगैरह फंगस वगैरह हों वो ख़त्म हो जाए। इसके बाद मैंने इस टब को धो लिया, फिर उसके बाद फिर अभी मैं इसमें पानी भर रहा हूँ। ये नॉर्मल सिंटेक्स वाला पानी है, आप भी यही पानी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपके घर में तो होगा ही। इसके बाद मैंने थोड़ा सा छन्नी से इसमें पानी डालते समय थोड़ा सा काई वगैरह आ गया था, उसे मैंने निकाल दिया। आप जब भी मछलियों के लिए एक नया सेटअप बना रहे हैं तो उसमें एंटी क्लोरीन डालना बहुत ज़रूरी है। ये पानी के अंदर के क्लोरीन को ख़त्म करता है, जिससे मछलियों को रहने में प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके बाद मैंने जाली की मदद से इस पानी को पूरा चला दिया ताकि जितना भी एंटी क्लोरीन है वो पूरा पानी में फैल जाए। अब बारी आता है वाटर प्लांट्स लगाना। अगर आप अपनी मॉलिस से ब्रीड करवाना चाहते हैं, बच्चे लेना चाहते हैं, तो वाटर प्लांट लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन वाटर प्लांट्स के कारण मछलियाँ खुद को सेफ फील करती हैं और जब मछलियाँ खुद को सेफ फील करेंगी तभी जाके वो ब्रीड करेंगी। तो यहाँ पे मैं डकवीड लगा रहा हूँ। डकवीड मेरे पास जितना भी था मैंने सारा डकवीड कलेक्ट किया और सभी को मैं इस जगह पे लगाने वाला हूँ। ये मछलियों को सेफ इन्वायरमेंट देगा, साथ ही डायरेक्ट धूप सनलाइट इसके पानी के अंदर नहीं जाए, जिससे पानी लंबे समय तक साफ रहेगा, उसमें एल्गी ग्रोथ नहीं होगा। साथ ही इन पौधों की रूट्स के आसपास जड़ों के बीच में मछलियों के बच्चे छुपते हैं बड़ी मछलियों से, तो ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे बड़ा पौधा इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये वाटर कैबेज, वाटर लेटूस है। इसकी जड़ें आप देख सकते हैं, इसकी रूट्स काफ़ी लंबी होती हैं, इससे भी ज़्यादा या लंबी हो जाती हैं। तो इन जड़ों में मछलियों के बच्चे छुपते हैं ताकि बड़ी मछलियाँ उन्हें खाए ना, जब तक कि उनका साइज़ बड़ा नहीं होता है। अगर आप मेरे डेढ़ दो साल पुराने मछलियों वाले वीडियोस देखेंगे तो वहाँ पे मैं वाटर कैबेज साथ ही सल्विनिया यूज़ करता था। सल्विनिया मेरे पास अभी नहीं है, बस ये वाटर कैबेज है तो मैं इसी को इस्तेमाल कर रहा हूँ। सल्विनिया मैं जल्द ही इस pond के अंदर लगा दूंगा। यहाँ पे मैं ढेर सारे वाटर कैबेज लगाने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख ही पा रहे होंगे दो बड़े साइज़ के और काफ़ी सारे छोटे वाटर कैबेज हैं। ये भी जल्दी बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रोथ करने वाले हैं। इसके अलावा भी आप कई सारे वाटर प्लांट्स यूज़ कर सकते हैं। मैंने अपने पुराने वीडियोज़ में ढेर सारे वाटर प्लांट्स के बारे में आपको बताया है, उन्हें दिखाया है, तो आप उन वीडियोज़ को देखकर उन पौधों के बारे में जानकारी ले सकते हैं। इसके बाद अब बारी आता है मछलियों को यहाँ पे एक्लिमेट करने का। जब भी आप मछलियों को ब्रीड करना चाहते हैं, ब्रीड करवाने वाले हैं, तो उनको डायरेक्ट उनके नए घर में शिफ्ट मत कीजिए। पहले उनको इस तरह आप एक्लिमेट कीजिए। जो जिस प्लास्टिक में आप मछलियों को ला रहे हैं उस प्लास्टिक को इस तरह pond के ऊपर या फिर अगर आप टैंक में कर रहे हैं तो टैंक के ऊपर रख कर 15 से 20 मिनट के लिए आधे घंटे तक भी आप छोड़ सकते हैं। इससे इस प्लास्टिक के अंदर का जो पानी है उसका टेम्परेचर और इस pond के पानी का टेम्परेचर दोनों मेंटेन हो जाएगा। फिर जब आप मॉलीज को रिलीज़ करेंगे, छोड़ेंगे उनके नए घर के अंदर, तो उनको स्ट्रेस नहीं होगा, वो काफ़ी आसानी से यहाँ पे एडजस्ट हो जाएंगे। अगर आप गौर से देखें तो ये मछलियाँ अभी से ही रेडी हैं इस pond के अंदर जाने के लिए। ये बार बार प्लास्टिक को पिंच कर रही हैं अपने मुंह से ताकि ये इस प्लास्टिक से जल्दी से निकल के यहाँ पे जा सकें, लेकिन इन्हें कुछ देर तक यहाँ पे और रहना होगा। और जो मैं दूसरी मछली के बारे में बात कर रहा था वो है स्वॉर्ड टेल। मैंने बलून मॉलिस के साथ साथ स्वॉर्ड टेल भी लिया है। स्वॉर्ड टेल को मैं अलग जगह पे रखने वाला हूँ। इस इन दोनों के लिए मैंने सोचा था कि इनको टैंक के अंदर रखूँ, लेकिन अभी मेरा टैंक बन के रेडी नहीं हुआ है, तो बलून मॉलिस को यहाँ मैं यहाँ पे रख रहा हूँ और स्वॉर्ड टेल को मैं गपीज़ के बच्चों वाले pond के अंदर शिफ्ट करूंगा और गपीज़ के बच्चों को मैं उनके पेरेंट्स के साथ रखूंगा। तो 20 मिनट हो गया है, अब इस प्लास्टिक को यहाँ से निकालते हैं। मैं बस मॉलीज को ही इस pond के अंदर शिफ्ट करूंगा। इस प्लास्टिक के अंदर जो पानी है उसको मैं फेंक दूंगा। तो इसीलिए मैंने सभी मॉलीज को इस बाउल के अंदर निकाल लिया है। मैं जस्ट आपको दिखा रहा हूँ इस बाउल के अंदर रख के कि मैंने कौन कौन सा कलर लेके आया है। मैंने 10 बलून मॉली खरीदा है, इसमें से कुछ मेल है कुछ फीमेल है। तो इन सभी को हम छोड़ने वाले हैं उनके नए घर के अंदर। देखते हैं कि ये कितनी जल्दी ब्रीड करते हैं। मेरे अंदाज से ये हफ्ते 10 दिन में ब्रीड करना शुरू कर देंगे। मुझे हफ्ते 10 दिन में बच्चे देखने को मिल जाएंगे। और ये पार्ट मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है जब मैं नई मछलियाँ खरीद के लाता हूँ, नया pond का सेटअप बनाता हूँ और उनमें मछलियों को छोड़ता हूँ, तो ये मुझे देखने में बहुत प्यारा, बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद मैंने ये हाइडिंग के लिए मेरे पास ये टूटा गमला है, ये मैं इन मछलियों को देने वाला हूँ। ये मैं शुरू में लगाना भूल गया था, तो अभी इसे रख देते हैं यहाँ पे। मॉलीज कई बार आपस में चेस करती हैं एक दूसरे को और फाइट भी कभी कभार करती हैं, तो ये हाइडिंग प्लेस उनके लिए सेफ जगह रहेगा जहाँ पे वैसी मॉलीज आकर थोड़ी देर रेस्ट कर सकती हैं। इसके अलावा अगर आप अपने मॉलीज के ब्रीडिंग सेटअप को ढक के रखेंगे इस तरह बोरी से या किसी चीज़ से, तो ये बहुत जल्दी ब्रीड करेंगे। मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अभी ये वाटर प्लांट्स पूरे pond में फैले नहीं हैं। जब ये पूरे pond में फैल जाएंगे तो मैं इस प्लास्टिक को लगाना बंद कर दूंगा। ये है मेरे नई बलून मॉलीज का एक घंटे बाद का अपडेट। अब ये मछलियाँ बहुत अच्छा फील कर रही हैं। इसके अलावा ये सभी एक साथ घूम रही हैं, ये एक साथ झुंड बना के एक जगह से दूसरे जगह जा रही हैं। इससे पहले मैंने नॉर्मल मॉलीज को रखा था तो वो सभी मॉलीज एक साइड कोई जा रहा है, कोई एक साइड घूम रहा है, लेकिन ये बलून मॉलीज एक साथ ग्रुप बना के घूम रही हैं। हो सकता है इन्हें भूख लगा हो, लेकिन मैं इन्हें एक दिन के बाद ही खाना देने वाला हूँ। मैं इन्हें कल सुबह खाना दूंगा। ऐसा करने से मछलियाँ मरती नहीं हैं। लेकिन अभी आप इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Okay bye.